हम सब को पता है आज मेजर ध्यानचन जी की जन्म जैन्ती है और हमारा देश उनकी स्मृति में इसे राष्ट्रिय खेल दिवस के रुप में मनाता भी है मैं सोच रहा था कि शायद इस समय मेजर ध्यानचन जी की आत्मा जहां भी होगी बहुती प्रसंदता का अनुभव करती होगी क्योंकि दुनिया में भारत की होकी का डंका बगजाने का काम ध्यानचन जी होकी ने किया था और चार दसक बाद करीब करीब 41 साल के बाद भारत के नवजवानों ने बेटे और बेटियों ने होकी के अंदर फिर से जान भर दी और कितने ही पदक्योंने मिल जाएं जब तक होकी में पदक नहीं मिलता भारत का कोई भी नागरी विजय का आनन्द नहीं ले सकता है और इस बार ओलेंपिक में होकी का पदक मिला चार दसक के बाद मिला आप कलपना कर सकते हैं मेजर ध्यानचन जी के दिल पर उनकी आत्मा पर वो जहां होंगे वहां कितनी प्रसनता होती होगी और ध्यानचन जी का पूरा जीवन खेल को समरपित था और इसलिए आज जब हमें देश के नवजवानों में हमारी बेटे बेटियों में खेल के परती जो आकर्षन नजरा रहा है माता पिता को भी बच्चे अगर खेल में आगे जा रहे हैं तो खुशी हो रही है यही मेजर द्यानचन जी को बहुत बड़ी सरदांज लिया है साथियों जब खेल कुट की बात होती है न तो स्वाभावी के हमारे सामने पुरी युवा पीड़ी ने करती है और जब युवा का मन बदल चुका है और आज का युवा मन गीशे पीटे पुराने तौर तरीकों से कुछ नया करना चाहता है हट करके करना चाहता है आज का युवा मन बने बनाए रास्तों पर चलना नहीं चाहता है वो नए रास्ते बनाना चाहता है अन्नोन जगा पर कदम रखना चाहता है मंजिल भी नई लक्ष भी नई राह भी नई और चाह भी नई और एक बार मन में ठान लेता है न युवा जी जान से जुड़ जाता है दिन रात महनत कर रहा है हम देखते हैं अभी कुछ समय पहले ही भारत ने अपने स्पेस सेक्टर को ओपन किया और देखते ही देखते युवा पीड़ी ने उस मोके को पकड़ लिया और इसका लाब उठाने के लिए कॉलेजों के स्टूड़न्स युनिवर्सिटी प्राइवेट सेक्टर में काम करने नवजवान बड़ चड़ करके आगे आए हैं और मुझे पक्का भरोसा है आने वाले दिनों में बहुत बड़ी संख्या ऐसे सेट्रिलाइट्स की होगी जो हमारे युवाओं ने हमारे चात्रों ने हमारे कॉलेज ने हमारे उनिवर्सिटी ने लेब में काम करने वाले और में यहाँ भी देखो किसी भी परिवार परिवार हो पढ़े लिखे परिवार हो लेकिन अगर परिवार में नौजवान से बात करो चौँ कहता है वह अपने पिरिवार के चौप करूंगा चला जाओंगा यहां रिस्क लेने के लिए उसका मन उछल रहा है एग चोटे शहरों में भी स्टार्ट अप कल्चर का विस्थार हो रहा आ और मैं उसमें उज्वल भविश्च के संकेट देख रहा हूं अभी कुछ दिन पहले ही हमारे देश में खिलोनों की चर्चा हो रही थी देखते ही देखते जब हमारे युवाओं के ध्यान में विशाया उन्हाने में ठाल लिए कि दुनिया में भारत के खिलोने की पहचान कैसे बने और नए नए प्रयोग कर रहे हैं और दुनिया में खिलोना का बहुत बड़ा मार्केट है अच्छे साथ लाख करोड का मार्केट है आज भारत का हिस्सा बहुत कम है लेकिन खिलोने कैसे बनाना खिलोना के वेवीद्यता क्या हो खिलोने में टेक्नोलोजी क्या हो चाइड साइकोलोजी के अनुरूप्स खिलोने कैसे हो आज हमारे देश का युवा उसकी वर्ध्यान के इंद्रित कर रहा है कुछ कॉंट्रिबूट करने चाहता है साइक और बात जो मन को खुश्यों से भर भी देती हैं और विश्वाम और मजबूत भी करती हैं और वो क्या है कभी आपने मार किया है आम तोर पर हमारे यहां स्वभाव बन चुका था होती है चलो यार चलता है लेकिन मैं देख रहा हूं मेरे देश का युवा मन अब सर्व स्रेष्ट की तरफ अपने आपको केंद्रित कर रहा है सर्वोत्तम करना चाहता है सर्वोत्तम तरीके से करना चाहता है यह भी राश्ट्र की बहुत बड़ी शक्ति बनकर उभरेगा साथ ही इस पार अलिम्पिक ने बहुत बड़ा प्रभाव पैदा किया है अलिम्पिक के खेल पूरे हुए अभी पहरा अलिम्पिक चल रहा है देश को हमारे इस खेल जगत में जो कुछ भी हुआ विश्व की तुलना में भले कम होगा लेकिन विश्वास भरने के लिए तो रहा है उसके पूरे एको सिस्टिम को बहुत बारिकी से देख रहा है उसके सामर्थ को सब्सक्राइब और किसे ने किसी रूप में खुद को जोड़ना भी चाहता है अब वो कन्वेंशनल चीजों से आगे जाकर न्यून को अपना रहा है और मेरे देशवासियों जब इतन मोमेंटम आया है हर परिवार में खेल की चर्चा शुरू हुई है आप भी बताइए मुझे क्या यह मोमेंटम को अब थमने देना चाहिए रुकने चाहिए जी नहीं आप भी मेरी तरह ही सोचते होंगे अब देश में खेल खेल कूर्ट स्पॉर्ट्स स्पॉर्ट्समें स्पिरिट अब रुकना नहीं है इस मोमेंटम को परिवारिक जीवन में सामाजीक जीवन में राष्ट जीवन में स्थाही बनाना है उर्जा से भर देना है निरंतर नई उर्जा से भरना है गर हो बाहर हो गां हो शहर हो हमारे खेल के मैदा भरे हुए होने चाहिए, सब खेलें, सब खेलें, और आपको व्याद है न, मैंने लाल के लिए से कहा था, सब का प्रयास, जी हाँ, सब का प्रयास, सब के प्रयास से ही भारत खेलों में वो उचाई प्राप्त करेगा, जिसका वो हगदार है, मेजर ध्यान चन्जी जैसे लोगों ने जो राह बताई है, उसमें आगे बढ़ना हमारी जिम्मेवारी है, बरसो बात देश में ऐसा कालखंड आया है, कि खेलों के प्रती परिवार हो, समाज हो, राज्य हो, राष्ट्र हो, एक मन से सब लोग जुड रहे हैं, मेरे प्यारे नवजवानों, हमें इस अवसर का फाइदा उठाते हुए, अलग अलग प्रकार के स्पॉर्ट में महारत भी हासिल करनी चाहिए, गाउं गाउं खेलों की स्पर्धाय निरंतर चलते रहनी चाहिए, स्पर्धा में से ही खेल विस्तार होता है, खेल विकास होता है, खिलाडी भी उसी में से निकलते हैं, आईए, हम सभी देश्वासी इस मोमेंटम को जितना आगे बढ़ा सकते हैं, जितना योगदान हम दे सकते हैं, सबका प्रयास इस मंत्र से साकार करके दिखाएं.